जै भीम मैं हूँ AI एंकर मुक्ता और आप देख रहे हैं दन्यूस भी महिला आरक्षन बिल को लेकर BSP अध्यक्ष मायावती ने आज मोदी सरकार को घेरते हुए गंभीर सवाल खड़े किये मायावती ने कहा कि मोदी सरकार ने जान बूच कर ऐसे प्रावधान किये हैं कि महिला आरक्षन बिलपास होने के बाद भी महिलाओं को 10 से 15 सालों तक आरक्षन नहीं मिलेगा क्योंकि इस महिला आरक्षन से संबंदित सविधान के 128 वे संसोधन विद्यक 2023 के अंतरगत देश में लोकसबा वे राज्य विधान सबाओं में भी 33 परतिशत महिलाओं को आरक्षन दिये जाने के कुछ प्रवधान कुछ प्रवधान इसमें इस प्रकार से बनाए गए हैं जिसके तहत अगले काफी बर्सों तक अर्थात लगभग 15-16 वर्सों तक यानि कि कई चुनाब तक देश की महलाओं को ये आरक्षन प्राप्त नहीं हो पाएगा और इस विद्यक में ऐसे जो प्रवधान रखे गए हैं तो उनका मैं यहां उलेक करना बहुत जरूरी समस्ति हैं और इस संसोधन विद्यक के तहद इस महला आरक्षन विद्यक के पास होने के बाद पहले पूरे देश में जन गन्ना कराई जाएगी जब ये बिल पास हो जाएगा हाउस में पार्लेमेंड में तो पास होने के बाद पहले पूरे देश में जन गन्ना कराई जाएगी पास तो हो जाएगा ये लेकिन तुरंत लागू नहीं होगा और पास होने के बाद पहले पूरे देश में जनगन्ना कराई जाएगी और जब ये जनगन्ना पूरी हो जाएगी तो तब उसके पश्चात ही पूरे देश में लोकसबा तथा राज्य विधान सबाओं का परी सीमन पुने कराई जाएगा इसके बाद फिर पर इसी मन होगा सीटों का कराय जाएगा और उसके बाद ही तब ये महला अरक्षन समंदी संसोधन विद्यक लगू होगा और ये बाद भी किसी से छिपी नहीं है कि देज भर में नए सिरे से जनकन्ना कराने में अनेको वर्स लग जाते हैं मायावती ने स्सी और स्टी महिलाओं को पहले से ही स्सी सिंट की आरक्षित सीटों में ही आरक्षन देने का विरोध किया और स्सी, स्टी के साथ साथ OBC महिलाओं के लिए भी कोटे के अंदर कोटा देने की माम की पिछली जनकन्ना सन 2011 में परकासित हुई थी जिसके पश्षात आज तक कुने जनकन्ना नहीं हो सकी है ऐसी इस्तिती में सविधान संसोधन के तहट इस नई जनकन्ना में जिसमें अनेकों वर्स लग जाएंगे तो तब फिर उसके बाद ही पूरे देश में परिसीमन का कारिये सुरू किया जाएगा जिसमें भी अनेकों वर्स लग जाएंगे और इस परिसीमन के पशाती तब फिर ये महला अरक्षन विद्यक लागू होगा जबकि 128 वे संसोधन विद्यक की सीमा ही अंद्रा बर्स रखी गई है इस परकार से ये स्पस्ट है कि ये संसोधन विद्यक वास्तम में महलाओं को आरक्षन देने की साफ नियस से नहीं लाया गया है बलकि आने वाले विद्धान सभाओं तथा लोग सभा के चुनाबों में देश की भूली भाली महलाओं को ये परलोवन देकर वे उनकी आँखों में धूल जोकर उनका बोट हासिल करने की नियस से ही लाया गया है इसके सिवाय कुछ भी नहीं है जैसा कि इसमें कंडिशन्स रखी गई है इसको लागू करने से पहले जो शर्ते रखी गई है और जदी ऐसा नहीं है ये कहते हैं और जदी ऐसा नहीं है तो फिर हमारी पार्टी सरकार से ये भी अनुरोध करती है कि सरकार इस विध्यक में से या तो इन दोनों प्रवधानों को निकाले या फिर कुछ ऐसे उपाय तला से जिससे इस विध्यक के तैट महलाओं को जदी आरक्षन का लाब मिल जाए इसके साथ साथ यहां मैं इस बात की भी केंद्र सरकार से पुने ये अपील करती हूं कि 33 परतिशत महलाओं के आरक्षन के अंतरगत हालांकि मायावती ने कहा कि इन सब खामियों के बावजूद उनकी पार्टी महिला आरक्षन बिल का समर्थन करेगी क्योंकि सामान्य वर्प की महिलाओं की हालत भी खराब है जो पहले से इनको SCST को जो आरक्षन मिल रहा है तो जो इनको 33 परतिशत SCST की महलाओं को जो आरक्षन देना है तो अभी तक क्या परवी इसमें विवस्ता है कि जो पहले से इनको SCST को मिल रहा है तो उसमें से 33 परतिशत इनको दिया जाए महलाओं को और उसको 33 परतिशत में जो अब लाये जा रहा है इंक्लूट किया जा रहा है इससे हमारी पार्टी सहमत नहीं है बलकि इनको ये आरक्षन अलग से दिया जाना चाहिए 33 परतिशत में दिया जाना चाहिए इसके साथ ही देश की ओबिसी वर्गों की महलाओं का भी इस महला आरक्षन विध्यक में अलग से आरक्षन का कोटा सुनिशित किया जाना चाहिए जो सामाने वर्गों की महलाओं की तुल्ला में ये अभी भी काफी पिश्डी हुई है और जदी इन सबी वर्गों की महलाओं के आरक्षन के मामले में यानी के SC, ST और OBC की महलाओं के आरक्षन के मामले में मेरी इस अपील पर सरकार अमल नहीं करती है तो भी हमारी पार्टी इस बिल का इस खास बात को ध्यान में रखकर महिला आरक्षन पर बोलते हुए बस्पा अध्यक्ष ने महिलाओं के मुक्तिदाता बाबा साहब आमबेड करके योगदान को भी याद किया जबकि महिलाओं के मामले में वास्तम में सचाई तो यह है कि इन्हें अभी तक जो भी अधिकार मिले हैं जर्नली महिलाओं को जो भी अधिकार मिले हैं तो वे अधिकार सिंदू कोर्ट बिल के तहट परम पुझ्य बाबा साहब डॉक्टर भीम रावंबेड करके अथक परिय कांग्रेसी सरकार ने इस से पूरे तोर्च से प्स नहीं होने दिया था जिससे फिर बाद में टुकडो टुकडो में पास किया गया है। नहीं हो सका था लेकिन अपने राजनितिक लाब के लिए अब इस पार्टी के भी नेता यानि कि कांग्रेस पार्टी के भी नेता इन वर्गों की महलाओं को अलग से आरक्षन दिये जाने की बात कर रहे हैं वकालत कर रहे हैं इससे साब जाहिर है कि देश की महलाओं को लोगसभा वे राज्य विधान सबाओं में इनको आरक्षन देने के मामले में बीजेपी वे कांग्रेस पार्टी अंड कंपनी के लोगों की पूरे तोर से नियत साथ नहीं है और ये सबी पार्टियां इसकी आड में केवल इनका बोट हासिल करने के लिए अपने अपने स्वार्थ की राजनिती कर रहे हैं और कुछ भी नहीं इसलिए देश की महलाएं ऐसी सबी पार्टियों से जरूर साथ धान जाएं जिनसे नहीं कुछ भी हासिल होने वाला नहीं मायावती के इस बयान पर अपनी राय कमेंट में लिखें विडियो को शेर करें और दन्यूस बीक को सब्सक्राइब करें अंत में आप से एक जरूरी अपील साथ ही अगर आपको दन्यूस बीक का काम पसंद है और आप चाहते हैं कि हम यू ही अमबिट करवादी पत्रकारिता करते रहें तो हमारी आर्थिक मदद जरूर करें आप अपनी स्क्रीन पर दिखाई दे रहे इस QR को स्कैन करें और न्यूस बीक फाउंडेशन के खाते में अपनी दान की राशी भेजें QR कोड के अलावा आप यूपिय की जर्ये भी मदद कर सकते हैं आप हमारी यूपिय आई डी न्यूस बीक अट दे रेट यस बैंक पर भी मदद भेज सकते हैं इसके अलावा आप हमारे अकाउंट में भी मदद भेज सकते हैं, खाते का नाम है Newspeak Foundation, अकाउंट नंबर है 0235-887-0000-640, IFSC code है YESB-000-235, बैंक का नाम YESBank है और ब्रांच है नहरू पैलेस दिली, आप डोनेशन के एवेज में इंकम टेक्स में भी छूट पा सकते हैं, डोन करें डोनेशन, स्पेस अप का नाम और हमें 8595794224 पर वाट्साप करें